नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study 99 percent YouTube channel पर। दोस्तों, इस video में हम लोग प्रतिशत के बारे में जानेंगे। तो देखिए, यहाँ पर लिखा गया है प्रतिशत। प्रतिशत का अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों, प्रतिशत का अर्थ प्रति सैकड़ा होता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर सौ होता है। जैसे यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल है दस प्रतिशत। दस प्रतिशत को आप क्या लिख सकते हैं? दस बटा के सौ। इसका हर आ गया कि नहीं सौ, ठीक है। जब भी आपको कोई भी प्रतिशत मिले, जैसे यहाँ पर लिखा गया है बाईस प्रतिशत, तो आप बाईस प्रतिशत को लिख सकते हैं बाईस बट्टा के सौ। इसी तरह देखिए तीसरा का है तैंतीस प्रतिशत, आप तैंतीस प्रतिशत को लिख सकते हैं तैंतीस बटा के सौ, ठीक है। इसी तरह आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है दूसरा का टाइप का कि भिन्न में बदलिए, यानी कि आपको प्रतिशत दिया रहेगा और कहेगा कि भिन्न में बदलिए, तो भिन्न में कैसे बदलेंगे? तो आपको पता है कि दस प्रतिशत को आप क्या लिख सकते हैं, दस बटा सौ, दस बटा सौ लिख सकते हैं इसको। तो भिन्न में बदलने के लिए क्या करेंगे, इसको छोटा कर देंगे, काट देंगे। तो देखिए यहाँ पर जीरो से जीरो कट जाएगा, अब यह नहीं कटेगा, तो इसको आप लिख देंगे क्या, एक बटा के दस हो गया ये भिन्न के रूप में, ठीक है। इसी तरह यहाँ पर है बाईस प्रतिशत, इसको भी आपको भिन्न में बदलने बदलना है, तो क्या करेंगे, इसको लिख देंगे सीधे सीधे। जब भी प्रतिशत मिले बाईस प्रतिशत, तो इसको आप क्या करेंगे, बाईस बटा सौ लिख सकते हैं, ठीक है। और इसको छोटा कर देंगे, देखिए दो से काटेंगे, दो एक कम दो, दो एक कम दो, इसको काटिए दो पच्चे दस और यहाँ पर जीरो हो जाएगा आपका कितना, ग्यारह बटा पचास, ऊपर ग्यारह नीचे पचास, ये हो जाएगा आपका ग्यारह बटा पचास। यहाँ पर है तैंतीस प्रतिशत, इसको भी आपको भिन्न में बदलना है, तो इसको लिख देंगे आप तैंतीस बटा सौ। बिना कुछ सोचे समझे आपको जब भी तैंतीस प्रतिशत लिखा है, कोई भी संख्या में प्रतिशत जुड़ा है, उसको लिख दीजिए उतना बटा में सौ, ठीक है। अब इसको छोटा कर दीजिए, देखिए यहाँ पर तैंतीस और सौ ये किसी संख्या से नहीं कटेगा, तो यही इसका भिन्न का रूप हो जाएगा, ठीक है, तैंतीस बटा सौ। अब देखिए यहाँ पर तीसरा का टाइप का क्वेश्चन है कि दशमलव में बदलिए, आपको प्रतिशत दिया रहेगा और कहेगा कि इसको दशमलव में बदलिए, तो दशमलव में कैसे बदलेंगे? तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको लिख लेना है दस बटा सौ, नीचे देखिए दो ठो जीरो है, दस के नीचे दो ठो जीरो है, तो आप इसको लिख सकते हैं कि यहाँ से देखिए इस इधर साइड दाहिने साइड से गिनेंगे एक दो, दो अंक के बाद दशमलव लगा देंगे तो हो जाएगा क्या दस, फिर यहाँ पर लग जाएगा दशमलव, यानी कि आपको इस साइड दाहिने साइड से दो अंक, यहाँ पर नीचे दो ठो जीरो है तो दो अंक के बाद दशमलव लगा देना है, ये हो गया दशमलव के रूप में, ठीक है। यहाँ पर है बाईस प्रतिशत, इसको लिख देंगे बाईस बटा सौ, नीचे दो ठो जीरो है तो यहाँ से गिनेंगे एक दो, दो अंक के बाद यहाँ पर दशमलव लगा देंगे तो हो जाएगा आपका कितना, दशमलव दो दो। अगर यहाँ पर तीन ठो जीरो रहता है तो क्या करते हैं आप, आप क्या करते हैं यहाँ पर तीन अंक के बाद दशमलव लगाते हैं, ठीक है, एक दो तीन, यानी यहाँ पर एक जीरो आप लिख सकते हैं, उसके बाद दशमलव लगाते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए तैंतीस प्रतिशत है तो इसको भी लिखेंगे तैंतीस बट्टा सौ, दो ठो जीरो है तो क्या कर देंगे, यहाँ से एक दो अंक के बाद दशमलव लगेगा तो यानी कि तैंतीस, यहाँ पर दशमलव लग जाएगा। और देखिए आपसे इस तरह का भी क्वेश्चन पूछा जाता है। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पर एक क्वेश्चन आपका कि तीन सौ पचास रुपये का पंद्रह प्रतिशत निकालिए, ठीक है। और दूसरा का क्वेश्चन इसी में सौ का सत्तर प्रतिशत, ठीक है। तो तीन सौ पचास का पंद्रह प्रतिशत कैसे निकालेंगे, तो क्या करेंगे तीन सौ पचास लिख लेंगे। फिर देखिए यहाँ पर का है, का का मतलब होता है गुणा, ठीक है, तो इसको लिख सकते हैं आप नीचे गुणा। फिर यहाँ पर पंद्रह प्रतिशत है तो आप आँख मूंद कर इसको क्या लिख सकते हैं, पंद्रह बट्टा सौ, पंद्रह बट्टा के सौ, क्योंकि प्रतिशत का अर्थ ही होता है कि वह प्रतिशत वह भी नहीं जिसका हर सौ होता है, ठीक है। यहाँ पर लिख देंगे सौ। अब क्या करेंगे, इसको काट देंगे। देखिए जीरो से जीरो कटेगा यहाँ पर, यहाँ पर पंद्रह, यहाँ पर दस है, इसको भी काट सकते हैं, इसको भी काट सकते हैं, ठीक है। तो इसको काट देते हैं हम लोग, पाँच दूना दस, पाँच तिहाई पंद्रह, तीन बार में। अब क्या करना होगा आपको, देखिए यहाँ पर पैंतीस है, यहाँ पर तीन है, यहाँ पर दो है, अब कोई नहीं कटेगा तो क्या करा कर लेंगे हम लोग, इस पैंतीस में तीन का गुणा करा लेंगे तो हो जाएगा तीन पच्चे पंद्रह को पाँच हासिल एक, तीन तिरी के नौ और हासिल एक दस, और बट्टा के नीचे दो, ठीक है। अब क्या करेंगे, एक सौ पाँच में दो से भाग दे लेंगे तो हो जाएगा दो पच्चे दस, पाँच बार, फिर पाँच में भाग देंगे तो आपकी भाग जाएगी दो बार, दो दूना चार, फिर इसमें का एक बचेगा, दशमलव लगाकर दो पच्चे दस कट जाएगा, ठीक है, बावन दशमलव पाँच बार में कट जाएगा। तो कितना हुआ, तीन सौ पचास रुपये का पंद्रह प्रतिशत कितना होगा, बावन रुपया और पचास पैसा होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर है सौ का सत्तर प्रतिशत, देखिए सौ का जो जितना भी प्रतिशत कहेगा, सौ का तीस प्रतिशत तीस ही होगा, सौ का चालीस प्रतिशत चालीस ही होगा, सौ का सत्तर प्रतिशत सत्तर ही होगा। क्यों, देखिए यहाँ पर लिखेंगे इसको सौ, यहाँ पर बराबर का चिन्ह दे देंगे सौ, फिर का का मतलब गुणा, सत्तर प्रतिशत को लिख देंगे सत्तर बट्टा सौ, सौ से सौ कट जाएगा, कितना आएगा सत्तर। इसी तरह जब भी आपसे पूछे कि सौ का निन्यानवे प्रतिशत, सौ का निन्यानवे प्रतिशत निन्यानवे होगा, ठीक है, क्योंकि प्रतिशत सौ पर ही निकाला जाता है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको प्रतिशत एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।